आप सोच रहे होंगे कि मैं क्या कर रहा हूँ मैं युद्ध की तैयारी कर रहा हूँ वही युद्ध जो ज्वाला मुखी की भाती कभी भी फट सकता है युद्ध वही जीतता है जो युद्ध में व्यतीत होने वाले समय से अधिक समय युद्ध की तैयारी में लगा है जो युद्धा अभ्यास शेत्र में जितना अधिक समय देगा रण भूमी में उतना ही कमरत बहेगा एक समान लो और तीखी तल्वार में अंतर यही है कि एक तीखी तल्वार को कड़ी अगनी परिक्षा से होकर जाना पड़ता है लोहकार की मार खानी पड़ती है एक तल्वार जितनी पीडा सहेगी उसका वार उतना ही प्रबल होता है इसलिए पीडा से घबराए नहीं उसका सामना करें उसका अभ्यास करें चुकि यही अभ्यास जीवन के युध में आपको विजय श्री बनाता है जब मेग च्छाते हैं तो क्या होता है? अंधकार च्छा जाता है मेग गरशते, बिजलिया कड़कते, बर्शा होती सभी पशु अपने आश्रे स्थल पर जाकर छिप जाते मनुष्य अपने घरों की ओर दोड़ते और सभी पक्षी अपने घोशलों में जाकर छिप जाते परंतू एक जीव है, जो गरशते मेगों को, कड़कती बिजलियों को, भारी वर्शा को भी हरा देता है वो जीव है बास, चुकि वो समस्या की जड़ों से उपर उड़ता है वो गरशते मेगों से, कड़कती बिजलियों से, भारी वर्शा से, इन सब से उपर यही अंतर है हारने वालों में और जीतने वालों में ये युद्ध हार और जीत का नहीं समस्या और सोच का है यदि आप अपनी सोच को छोटी रखेंगे तो समस्या बड़ी हो जाएगी और यदि आप अपनी सोच को बड़ी रखेंगे तो समस्या छोटी हो जाएगी दो मनुष्यों के मद्ध होता है परंतु विजय सदायव एक ही मनुष्य को मिलती जबकि समान रूप से दूनों शक्तिशाली होते समान ज्यान प्राप्त करते है कारण दो प्रकार के लोहे होते हैं एक ठंडा, एक गरम कभी सोचा है, लोहकार लोहे को लोहे से ही काटता है परंतु सदायव ठंडा लोहा ही गरम लोहे को काट पाता है और यही नीती मनुष्यों पर भी लागू होती है जब युद्ध होता, तो जिसके मन में इर्शा होती है चलन होती आक्रोश होता है वो गर्म लोहे के समान और जिसका मन शांत होता है जिसका मन संयम से बंधा होता है वो ठंडे लोहे के समान है और वही इर्शा और द्वेश नामक गर्म लोहे को काट सकता है इसलिए यदि जीवन के संग्राम में विजय प्राप्त करनी है तो अपने मन को शांत रखे चुकि गर्म लोहे की भाती इर्शा और क्रोध जैसे भाव को रखने वाला मनुष्य सदैव शांत स्वभाव के मनुष्य के समक्ष निर्बल है चक्ति इर्शा और क्रोध में नहीं शांती और सैयम में है सभी बड़े सदा यही कहते आएं कि यदि आगे बढ़ना है तो अपनों का साथ दो सत्य कहते हैं अपनों का साथ देना ही चाहिए परंतु साथ देने से पूर्व ये अवश्य पहचान लेना चाहिए कि अपने है कौन क्या अपने वही होते हैं जिनके साथ हमारा रच संबंध होता है या अपने मित्र अपने वो होते हैं जो हमें सदकार के लिए प्रेरित करें हमें आगे बढ़ाएं हमारा साथ दे और वो जिनका साथ देने से समाज का नाशु, धर्म की हानी वो सगे होकर के भी सगे नहीं होते इसलिए जब अपनों की परिभाशा का चुनाव करें तो उन्हें अपना माने जो आपका साथ दे उन्हें नहीं जो हमें अज्ञान के मार्क पर ले जाएं सीमा एक रेका ही नहीं एक परिभाशा भी है सीमा हर किसी की होती प्रेम की, धैर की, मित्रता की और शत्रता की भी और जो सदयव सीमा में बंधे रहते हैं वो सामानने मनुष बनकर रह जाते हैं परन्तु जो समय आने पर सीमा तोड़ देते हैं वही भविश्य बनाते हैं क्योंकि सीमा केवल आपको मर्यादा में नहीं रखती आपको बांधती भी है अब ये आप, मुझ पर, हम सब पर निर्भर करता है कि ये जाने कौन सी सीमाएं हमें बांधती हैं और कौन सी सीमाएं शक्ति के नए मार्क समक्फलाती हैं इसलिए सीमाएं तो जो कर सकते हो उससे अधिक करने का प्रयत्न कर तब ही नए सीमाएं बना पाओगे भाग्य क्या है जो आपने किया उसे भुगना भाग्य है या जो आपके पूरवजों ने किया उसका फल भाग्य है नहीं, भाग्य वही है जो आपने किया चुकि हर मनुष्य को अपने कर्मों के फल भुगतने होते हैं इसलिए यदि जीवन में कुछ भी करें तो उस पर अपनी दृष्टी अवश्य रखे चुकि आपके एक कर्म का फल आपका भविश्य बदल सकता है हम वही बनते हैं जो हम चुनते हैं चुकि वही हमारा भाग्य बनता है मनुष्य सुन्दर्ता से आकर्शित होता है उससे प्रेम करता है और असुन्दर को देता है ऐसा होता है ना क्या आप ऐसा नहीं करते हैं करते हैं तो सुन्दर और असुन्दर की परिभाशा क्या है इस आकर्शन और विकर्शन का कारण क्या है कभी सोचा है, कभी सोचा है कि जिससे आप प्रेम करते हैं, जिसके प्रती आप आतरशित होते हैं, अचानक से उसके लिए मन में वित्रिशना आ जाती है, और जिसके प्रती घ्रणा होती है, उसके लिए एका-एक आपके मन में प्रेम उमडाता है, कारण है द्रिश्टि कौन चुकि सुन्दर्ता आपके मन में होती है आपके सोच में होती आपके दृष्टी कोण में होती इसलिए किसी को कीचड में खिला हुआ कमल सुन्दर लगता है और किसी को निर्मल चंद्रमा में भी कलंख का धबबा दिख जाता है यदि आपको सुन्दरता अनुभफ करने हर पल आनंद में रहना है तो अपने दृष्टी कोन को सुन्दर बनाए और अपने आप सब उच्छ सुन्दर बन जाएगा हम अपनी सोच और संसार की मान्यता के अनुसार अपने विचार बनाते हैं जैसे सत्त कहना धर्म है असत्त कहना पाप सहनशीलता धर्म है और क्रोध करना अधर्म उप्तार करना जीवों पर दया करना धर्म है और निश्ठुर होना अधर्म परन्तु क्या यही सकते है क्या कभी-कभी परिस्थितिया इन आवेशों को उल्टा नहीं कर देती करती है यदि इस संसार में कुछ धर्म है कुछ पुन्य है कुछ महान है तो परिस्थिति के अनुसार चलना जटायू स्मरन है आप सबको वो जिनोंने रावण पर क्रोध किया था उस पर आक्त्रमन किया था उस समय जटायू का क्रोध पाप नहीं था धर्म था इसलिए अन्त में उन्हें भगवान राम की गोध मिली और कुछ ऐसे भी होते हैं जो धर्म को सहनशीलता समझकर हर अन्याय को सहते हैं और अन्त में वो बाणों की शैया पाते हैं यदि कोई पशू या व्यक्ति आकारण आक्रमन करके किसी निर्दोश के प्राण लेने की चेश्ठा करें तो उसके रक्षा हे तू उसका वद कर देना पाप नहीं समय की मांग है चुकि आक्रमन भी आत्मरक्षण ही है यदि किसी दुष्ठ की सहायता करने से सामान ने मनुष्य को कश्ठ पहुँचे पीडा पहुँचे तो उसे सहायता ना देना ही धर्म है अकारण क्रोध अस्विकार रहा परन्तु यदि क्रोध से कुछ शुब हो पाप बाहुभी थो तो क्रोध और डंड भी धर्म ही है संसार का सबसे बड़ा पाप क्या है असत्य बोलना हत्या कर देना चोरी करना या किसी का अपमान करना संसार का सबसे बड़ा पाप है किसी निर्बल को सताना और संसार का सबसे बड़ा टंड भी उस निर्बल के मुख से निकली आए है आप देख रहे हैं मैं क्या कर रहा हूं मैं लौह पिखला रहा हूं और ये लौह पिखलता है इस चमड़ी की बनी धूनकी से निकली हवा से तनिक सोची एक मृत पशू की खाल से बनी धूनकी इतने कठोर लोहे को भस्म कर सकती ठीक उसी प्रकार आप चाहे जितने भी शक्तिशाली क्यों न हो यदि आपने किसी निर्गोष किसी निर्बल को सताया तो उसके मन से निकली हाए और उसका श्राफ आपके जीवन को भस्म कर सकता है स्वन सज्जन पुरुष और परुपकारी मनुश्यों की गती एक समान होती है यदि स्वन तूट जाये तो उसे गरम करो ताप दो बिघल कर वो फिर से जुड़ जाता है खीक उसी प्रकार मदभेध होने के पश्चात भी एक सज्जन पुरुष और महान पुरुष फिर से मित्र बन जाते परन्तु दुर्जन दुष्ट माटी से बने लोग उस पके होए मटके के समान होते हैं कि जिनमें यदि एक बार दरार आ जाए तो वो स्वयम ही स्वयम का सर्वनाश कर लेते हैं इसलिए मित्रता केवल सज्जनों से ही करें ताकि मदभेध ना दुष्टों का समू अपना नाश्ट स्वयम ही कर लेता है यदि कोईले की खान में जाओ तो चाहे जितनी भी सावधानी बढ़तो अपने वस्तरों पर कालिक लग ही जाती है इसलिए दुष्ट मित्रों से सावधान सज्जन शत्रू प्रतेख परिस्थिती में श्रेश्ट है प्रतेख मनुश्य सफलता पाने के लिए कार रिकरता है कुछ सफल होते हैं कुछ नहीं होते हैं और जो सफल नहीं होते वो सदा अपनी असफलता का कारण या तो अपनी परिस्थितियों को बताते हैं या अपने सहयोगियों को दोशी ठहराते हैं परंतु कि वास्तविक्ता में ऐसा ही होता है। क्या कोई परिस्थिती या कोई व्यक्ति किसी की आसफलता का कारण बन सकते हैं। उत्तर हाँ भी है और ना भी। कैसे? आप इस तितली को देख रहे हैं? आपने एक मक्खी को भी देखा हो। प्रक्ति ने दोनों को समान गुण दियें रस पान करने का। एक तितली फूलों पर जाकर उसका रस लेती। और इस अवस्था में नए फूल खिलने की विवस्था भी करती। और मक्खी घाव पर बैढती। घाव को सडाती है और रोग भी फैलाती। यदि इसमें किसी बात का अंतर है तो केवल सोच का। यदि आप उचित मार्क चुनेंगे, तो आपको सफलता मिले, आप में उत्सा बढ़ेगा, और यदि आप अनुचित मार्क चुनेंगे, तो आपको असफलता मिले, निराशा मिले, अब उचित मार्क चुनना है या अनुचित मार्क, ये निर्णय तो आप पर निर्फर करता ह सत्य को अच्छा मानता है और असत्य को बुरा कि प्रतेक वस्तू, प्रतेक भाव का एक महत्व होता है दोनों ही एक दूसरे के पूरक होते हैं यदि काला रंग नहीं होगा तो क्या श्वेत रंग की आभा का अनुभव होगा यदि असत्य नहीं होगा तो क्या सत्य के महत्ता का ज्ञान होगा यदि बुरा नहीं होगा तो क्या भले पर आपको विश्वास होगा कुछ महत्वपूर्ण है तो दोनों के मध्ध का संतुल है बुरी से बुरी वस्तु, समय या भाव कोई ना कोई स्वयम में शुब छिपाए रखती है कभी काले गरश्ते मेगों को देखा है उसके किनारे भी एक स्वर्णम आभा होती है उसी प्रकार यदि आपके जीवन में बुरा समया तो आपको अपने सच्चे मित्रों की पहचान हो जाती है तो बुरे समय में निराश ना हो, उसमें भी कुछ शुब खोजने का प्रयास करें और धीरे धीरे सब कुछ आपके जीवन में स्वतह शुब हो जाएगा संसार में सबसे महत्वपून क्या है? दृष्टी या दृष्टी कौन? समझ या सोच? समान्यता मनुष्य की दृष्टी और सोच में अधिकतर वो वस्तु, वो घटनाएं, वो भाव श्रेष्ट हैं जो हमें आनंद दे और जो हमें आनंद नहीं देते, उन्हें हम दुखदाई मान लेतें। परन्तु दृष्टी कौन? और सोच को यदि एक भिन कौन से देखें तो? तो परिस्थितियां भिन सिद्ध हो सकती हैं। जिस प्रकार भीशन गर्मी हमें सुहाती नहीं। परन्तु वही गर्मी सागर और नदियों के जल को वाश्पित करती हैं। और हमें मनोरम वर्षा का आनंद देती हैं। उसी प्रकार भीशन परिश्रम के पस्चाथ हमें सफलता मिलते हैं। अक्षा के पस्चाथ हमें हमारा लक्ष मिलता है। तो सदा स्मरन रखिएगा कि दुख और पीड़ा से भागे नहीं। चुकि यही भविश्य में आने वाले सुख का मूल है। जब भी आपने यात्रा की होगी तो अवश्य अपने मार्ग के आसपास कुछ रिक्स थान देखे होगी। कुछ खेत देखे होगी। कोई न कोई भूमी का टुकड़ा अवश्य देखा होगी। कुछ थान ऐसे होते हैं जहां पेड लगे होते हैं। जहां माली बड़े प्रेम से उन्हें बोता है। उन्हें सीचता है। और कुछ थान ऐसे भी होते हैं जहां बिना माली के खरपतवार उग जाते हैं। कुछ अन्ने पौधे उग जाते हैं। माली द्वारा उगाय वरिक्ष हमें ठंडी चाया देते हैं, हमें फल देते हैं, इंधन के लिए लकड़िया देते हैं और बिना परिश्रम के उबजिद खर-पतवार यदि कुछ करते हैं, तो ये कि वो भूमी को बंजर बनाते हैं हमारा मन भी रिक्त भूमी की भाती होता है यदि अपने परिश्रम से उसमें सू विचारों के बीज डालोगे तो फल दायक विचार उपजेंगे और यदि उसे रिक्त छोड़ दिये तो खरपतवार की भाती अनउपयोगी विचार आपके मन को अपना घर बना लेंगे आपके मन को मैला कर देंगे उसे बंजर कर देंगे अब निर्णय आपका है कि आपको सू विचार देने वाला मन चाहिए या कुंथा देने वाला जल प्रक्रती को इस संसार की सबसे अनूठी देने वो महासागर में भी मिलता है और मीठे तलाब में वो पवित्र गंगा में भी होता है और दुरगंध आती नाली में भी हम तलाब और नदी को सम्मान इसलिए देते हैं चुकि उसका मीठा जल हमारी प्यास बुझाता है परन्तु सागर का जल पीने योग नहीं होता इसलिए कभी-कभी हम उसे उतना महत्व नहीं देते हैं और नाली के जल को हम हेद रिष्टी से देखते हैं तो क्या ये उचित है हमारे संबंद भी इसी जल की भाती होते हैं जिस संबंद से हमें लाब ना उससे हम दूर हो जाते हैं कभी इर्चा के कारण कभी अहंकार के कारण उस संबंद को तोड़ देते हैं तो क्या संबंद को तोड़ देना उचित है तनिक विचार कीजिए माना की सागर का जल फसल नहीं दे सकता परन्तु मोती तो देता है माना कि नाली का गंदा जल हमें किसी भी कारि के लिए उप्युक्त ना लगे परंतु वो भी कहीं लगी अगनी को भुझा सकता है ही किसी प्रकार प्रतियेक संबन कहीं न कहीं किसी न किसी परस्थिती में उप्योगी हो सकता है बड़ी विकट समस्या है मुझे स्मरण ही नहीं हो रहा कि इस गुच्छे की कौन सी चावीज ताले को खूले बड़ी देर से प्रयास कर रहा परन्तु ये ताला खूल ही नहीं रहा ऐसी परिस्थिती में आप क्या करेंगे अधिकतर लोग ऐसी परिस्थिती में अपनी आशा खो बैठते हैं उन्हें लगता है कि चावी खो गए वो तिल मिला जाते हैं प्रोधित हो उठते हैं परन्तु उस समय धैर रखें तो गुच्छे की अंतिम चावी ताला खोल सकती है परन्तु क्या सत्य में कुलाडी का अंतिम प्रहार व्रिक्ष को काट के गिरा देता है आपको आपका लक्ष दिला देता है नहीं आपका निरंतर प्रत्न ही आपको सफलता दिलाता है जब आपका मन निराश तो अपने कार में दुगनी उत्सा से जुट जाए चुकि अनावरत बहता जल ही कठोर चट्टान को काट सकता है सफलता का मूल है परिश्रम, प्रियास और आशा मनुष्य का जीवन रित्वों के समान होता है आज ग्रीश में, तो कल वर्षा, परसो शी, तनिक संकट आया तो हम संयम खो बैठते हैं तनिक रितू बदली, तो हम अधीर हो जाते हैं अपने आकरोश में, अपने क्रोध में हम उनसे ही संबंद बिगाड़ लेते हैं जो हमारे अपने होते हैं क्यों? ऐसा होता है ना? हमें लगता है कि हमारे अपने हैं फिर से मना लेंगे? परंतु स्मरन रखे सदा ऐसा करना संभव नहीं होता सागर की उचलती लहरों को टट सहता है और यदि टट ही तूट जाए तो बार आ जाती है हमारे संबंद भी दूद की भाती होते हैं दूद कपकर उबल सकता है परंतु यदि उसमें खटास आ जाए तो वो फट भी जाते हैं और फटे दूद को चाहे जितना मतलो उसमें से माखन नहीं निकलेगा इसलिए अपने संबंधों को समहल कर निभाना चाहिए मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता क्या होती है सूचिय धन प्रेम अहंकार मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता होती है उसके रहस से चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों नहों कितने भी प्रबल क्यों नहों परंतु उसके रहस से उसके नाश की चाभी होती है इसलिए यदि प्रबल रहना है शक्तिशाली रहना है समर्थ रहना है तो अपने रहस्य को किसी को भी न बताए ना मित्र को और ना ही शत्रू को क्योंकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए ऐसा कहना संभव नहीं विभीशन को रावड के अम्रित कुंड का ग्यात था इसलिए प्रभुश्री राम रावड का वद करने में सभल हो सके इसलिए उचित यही है कि आप अपने रहस्य को स्वयम तक ही सीमित रखे मनुष्य का मन बड़ा विचित्र होता है कल्पना में ही विकास करता है संपन्भविश्य का स्वपन देखता है और कल्पना में ही जो नहीं हुआ उससे भै खाता है और यही भय मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रू है, हमारे भविष्य के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा है अब आप लोग मुझसे पूछेंगे कि इसका तोड़ क्या है, भय से मुक्ति कैसी पाई जाए तो ये प्रश्ट आप स्वयम से पूछें, तरिक सोचिए, जब आप एक सुन्दर भविष्य की कामना करते हैं, तो उसे पाने के लिए आप परिश्रम करते हैं, ठीक उसी प्रकार, भय से मुक्ति पाने के लिए आप उससे लड़ जाएं, और उसका निवारन आपको स्वतय ह ही मिल जाएगा, इसलिए जब भी भय आपको सताएं, तो उससे भागे नहीं, उससे घबराएं नहीं, क्योंकि भय का काम ही होता है आपको भयभीत करना, इसलिए जब भी भय आप पर आक्रमन करें, तो आप भी उस पर पहले ही आक्रमन कर दें, हम सब मित्रों के साथ रहना चाहते हैं, शत्रू से दूर रहना चाहते हैं, क्यूं? क्योंकि हमें जीवन में आनन्द पाना है, जीवन में आगे बढ़ना है, स्वयम को संपन्न देखना है और यदि किसी से भी आप पूछेंगे कि जीवन में सफलता पाने के लिए सबसे अधिक अवशक्ता किसकी होती है तो हर एक आपको लगबग एक ही उत्तर देगा सफलता प्राप्त करने के लिए आपको सथे मित्रों की अवशक्ता होती है परंतु यदि आपको और अधिक सफल होना है, तो आपको केवल मित्रों की नहीं, शत्रू की अधिक अवशक्ता है, अब आप कहेंगे ये मैंने कैसी बात कर देगे, तनिक स्वयम सोचे, जब भी संकट आता है, तो मित्र क्या करते हैं, आपकी सहायता करने के लिए आपके हो जाते हैं, और संकट के समय में शत्रू और बड़ा संकट बनखर हमारे समक्ष खड़े हो जाते हैं, बित्र हमें सहायता देते, अपनी शक्ती देते हैं, परंतु शत्रू आपके भीतर छिपी शक्ती को बाहर लाता है, आपको और अधिक बल्वान बनाता है, संगती या साथ मित्र और साथी मनुष्य के विक्तित्व के लिए सबसे महत्वपूर्ण होते हैं अब आप कहेंगे ये कैसे मनुष्य अवश्य अपने विक्तित्व के लिए उत्तरदाई होता है परन्तु मनुष्य संगती में ना चाहते होए भी उसका विक्तित्व संगत की भाती हो जाता है इन पात्रों को देख रहे हैं मध्ध में जल रखा है इसमें दूद है और इसमें मलीन कीचड रखा है यदि मैं इस जल को इस दूद में मिलाता हूँ तो ये जल दूद बन जाता है और यदि इसी जल को इस मलीन कीचड में मिलाता हूँ तो क्या हुआ? ये जल कीचड बन गया ऐसी कोई युक्ति नहीं की जल बिना घुले मिले दूद या कीचड में अपना अस्तित्व बनाए रखे या उनसे अलग रहे और ठीक ऐसा ही मनुष्ट के जीवन में भी होता है यदि एक गुणहीन व्यक्ति गुणवानों की संगत में बैठे तो उसे भी गुणवान संधा जाता है सम्मान का पात्र संधा जाता है और यदि एक गुणवान व्यक्ति गुणहीनों की संगत में बैठे तो उसे भी तिरस्कार मिलता है इसलिए अपने जीवन में सदाय संगती सोच समझ कर सावधानी से चुनियेगा कभी खेत में किसी किसान को खेती करते देखा है वो उसे सीचता है उसे जोतता है पशु पक्षियों से खेत की फसल की रक्षा करता है परन्तु एक बात का वो सबसे विशेश ध्यान रखता है कि कहीं खेत में खर पत्वार ना उग जाए चुकि एक खर पत्वार खेत की सारी फसल को नश्ट कर सकती है ठीक उसी प्रकार यदि वंश की कोई संतान खोटी निकल जाती है तो वो समूचे वंश का सर्वनाश कर देती है इसी लिए संतान के लालन पालन में विशेश ध्यान देना अवश्यक होता है चुकि संतान वो फसल होती है जो वंश के आने वाले समय को महान बना सकती है या फिर वंश का पतन भी कर सकती है मनश्य भी बड़ा विचत्र प्राणी है अपनों से नीचे के अस्तर के लोगों को वो हे दृष्टी से देखता है उनका उपहास उड़ाता है उनसे बार-बार कहता है कि तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता तुम भविश्य में कुछ नहीं कर पाओगे जब मनुष्य के पास धन संपत्ति मान होता है तो वो दूसरों का आदर नहीं करता परन्तु वो एक बात भूल जाता है कि उससे भी अधिक शक्तिशाली कोई अस्तित्व में है और वो है समय काल काल अपना चक्र कब बदलेगा ये कोई नहीं जानता समय अपनी करवट कब लेगा ये कोई नहीं जानता कोईला भी समय के साथ साथ हीरे में परिवर्थित हो जाता है इसलिए जीवन में कभी भी किसी का भी उपहास नहीं उड़ाना चाहिए देख रहे हैं इसे ये रेथ है कहा जाता है कि इसे आप मुठी में बंद करके नहीं रख सकते क्यों? क्या इसका स्वभाव ही ऐसा है? या हमारे हाथों में इतनी सक्षम शक्ती नहीं कि इसे मुठी में बंद करके रख सके या फिर इसका स्वरूप ही ऐसा है कि ये फिसल ही जाएगी कराजित इसलिए कहा जाता है कि आप रेट को मुठ्थी में बंद करके नहीं रख सकते फरन्तु मैं आपसे कहता हूँ कि आप रेट को मुठ्थी में बंद करके रख सकते हैं कैसे? इसका उत्तर है यदि आपके हाथों में पसीना हो तो आप रेत को अपनी मुठ़्ी में जकड सकते हो और पसीना कैसे आता है परिश्रम से प्रियास से तो यदि आप परिश्रम से निकले पसीने से आप रेत को मुठ़्ी में बंद कर सकते हो तो ऐसा क्या है जो आप जीवन में परिश्रम से पा नहीं सकते मान सम्मान धन संपत्ति बल ये सब परिश्रम की उत्पाद है हम कौन है हमारा अस्तित्व क्या है हम क्या है और क्या बन सकते हैं ये बड़ा विचित्र प्रश्ण है परंतु उतना ही महत्वपून में मनुष्य सदा अपने वर्तमान प्रारब्ध के लिए अपने अतीत को उत्तरदाई ठहराता है अपने जन्म को अपने परिवार को उत्तरदाई ठहराता है परंतु तनिक सोचिये एक कमल जो कीचड में खिलता है वही कमल भगवान की मूरत पर शोफित होता है एक कोईला जिसे कोई भी शीग्र नहीं चुना चाता परंतु वही कोईला धरा कताप और दवाव सहकर हीरे में परिवर्थित हो जाता है और वही हीरा मस्तक पर शुशोभित होता है तो इन उधारणों का निशकर्श क्या है इन उधारणों का ये निशकर्श है कि उससे कोई अंतर नहीं पड़ता कि आपने जन्म कहा लिया आपके कर्म आपका स्तर निर्धारित करते हैं हमने कहा जन लिया ये हमारे नियंत्रण में नहीं था परन्तु हम कब और कहा अपने जीवन की अंतिम स्वास लेंगे ये अवश्य हमारे नियंत्रण में होता है तो कर्म कीजिए अपने जन की उलाहना मत दीजिए एक मनुष्य सदैव शांती और अपनी स्वतंतरता चाहता है परंतु जैसे उसे ये अधिकार मिलता है वो दूसरों का प्रभुत्व छीन लेना चाहता है वो उनका अधिकार उनकी स्वतंतरता को छीन लेना चाहता है वो ऐसा अपने आनन अपने लाब के लिए करता है अपने लाब के लिए वो दूसरों का शोशन करता है जो आलोचना नहीं करता उन पर अधर्म करता है परंतु वही मनुष्य एक बात का स्मरन रखना भूल जाता है कि उसके कर्म ही उसे उसका फल भी देंगी उसका प्रारब उसे उसके मनतव्य तक अवश्य ले कर जाएगा वर्शा का जल चाहे सागर में मिले या माटी में परन्तु समय की सूर की किरण उसी जल को वश्प में परिवर्थिभी कर देती इसलिए किसी भी मनुष्य की विनम्रता का इतना अधिक लाब ना उठाएं कि वो उग्र हो थे मैं क्या कर रहा हूँ? मैं इस पौधे को सीच रहा हूँ आप भी ये कारे प्रति दिन करते हो जब इस पौधे को जल देंगे तभी ये फल्वित होगा इसमें से फूल निकलेंगे, इसकी सुन्दर्ता बढ़ेगी परन्तु प्रति दिन ये कार करने के पस्चाद भी हम इससे एक महत्वकून सीख लेना भूल जाते हैं हम कभी पौधों के पत्तों पर, उनकी डालियों पर उनके फूलों और फलों पर जल धारा नहीं डालते उन्हें धोते नहीं, परन्तु फिर भी वो बनपते हैं यदि जल जड में जाए, वही सफलता का मूल है यदि आप एक बार में अनेक कार करने जाएंगे तो आपको एक कार में भी सफलता नहीं मिलेगी परन्तु यदि आप भुधी मतास जड मंग से एक कार साधींगे तो एका एक स्पते ही सारे कार सध जाएंगे जो आपका मूल है यहां से आपको स्थिचाई मिल रही है यदि आपने उसी जड़ को छोड़ दिया तो एक सूखे पौधे की भाती आप भी सूख कर गिर जाएंगी और अंतता अपना सित्व को बैठे हमने एक बात अपने माता पिता अपने बड़ों से अपने बुज़ुर्कों से सुनी ही होगी कि संगती का प्रभाव मनुष्य पर पड़ता ही यदि वर्षा की एक बून सीप के मुख में जाए तो वो मोती बन जाती और यदि वही वर्षा की एक बून सर्प के मुख में जाए तो विश्ठ तो के यही सत्य है? नहीं, आपने कभी चंदन के विरिक्ष को देखा है? उस पर सर्प विचरन करते हैं, विश्धर उससे लिपते रहते हैं, परंतु फिर भी चंदन का विरिक्ष विशैला नहीं होता, वो तब भी सुगंध देता है और पवित्र माना जाता है तो इसका राज से क्या है? कि वर्षा की बून्द पर संगती का प्रभाव पढ़ता है और चंदन के विरिक्ष पर नहीं? इसका रहस्य है आत्म पल। वर्षा की बून्द वाता वरण के अनुसार स्वयम को बदल नेती हैं, इसे लिए उसकी संगती ही उसका प्रारब्ध बन जाती हैं, परंतु चंदन का विरिक्ष अपना व्यक्पित्व, अपना गुण नहीं खोता हैं इसी लिए यदि आप में आत्म बल हो, आपका मन द्रण हो, तो बुरी से बुरी कू संगती भी आपका कुछ नहीं बिगार सकती सिह को जंगल का राजा कहते, सभी पशू पक्षी उसका बल मानते, उससे भैबीत रहते परंतु सिह को भी अपने भोजन के लिए आखेट करना पड़ता है, खात लगानी पड़ती है, बड़ी दूर तक उसे अपने शिकार का पीछा करना पड़ता है और तब जाकर उसे भोजन मिलता है और कई बार उसके ये कठिन प्रयास भी आसफल होते हैं यदि सिह ये सोचकर बैठ जाए कि मैं तो वनका राजा हूं मेरा भोजन स्वयम मेरे मुख में आकर गिर जाए तो वो भूखे मर जाएगा क्या समझे राजा हो या रंग उद्यम सभी को करना पड़ता है चूकि महनत परिश्रम यही तो सफलता की कुण्जी है यदि जल पाना है तो कुवा खोदने में पसीना बहाना ही होगा यदि सफलता पानी तो राद दिन परिश्रम करना होगा बिना परिश्रम के तो देवो को भी अमरित नहीं मिलता इसलिए परिश्रम कीजी आज नहीं तो कल सफलता अवश्य मिलेगी देख रहे हैं ऐसे ये बड़ा भयंका रस्त्र है अब आप कहेंगे कि ये चोटी सी धातू भला किस काम की आप चाहें तो इस धातू से वस्तुए जोड ले या फिर चोट भी खा सकते हैं ये एक धातू लकडी के दो पटो को एक करके जोड सकती है या फिर आपके शरीर में लग जाये या चुप जाये तो आपको बहुत बड़ा घाव भी दे सकती है इसलिए एक बात सदास्मरन रखे कोई भी वस्तुँ छोटी या बड़ी नहीं होती सबका अपना महत्व होता है यदि आपको स्वयम बड़ा बनना है तो कभी किसी को छोटा समझने की भूल ना करें यदि छोटों का साथ लिया तो आप स्वयम बड़े बन जाएंगे और यदि उनका तरसकार किया तो इस धातू की भाती चुप कर वो आपका मार्क भी रोख सकते है